दोस्तों, जब बात आईपीओ की आती है तो हर कोई आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट के लिए प्रयास करता है, लेकिन दोस्तों आईपीओ के अंदर निवेश करने से पहले कुछ ऐसी बातें हैं, इन्हें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से कोई भी कंपनी आईपीओ लेकर आती है तो अब तक का जो ट्रैक रिकॉर्ड हमने देखा है, 100 में से 95 कंपनियां इस तरीके की रही हैं कि जिनके अंदर आईपीओ में शुरुआती दौर में जब स्टॉक लिस्ट होता है तो अच्छा खासा रुझान हम लोग को देखने को मिलता है। अब जो भी लोग स्टॉक मार्केट के अंदर काम करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि आईपीओ के अंदर आपको प्रयास ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि शुरुआती दौर में अच्छा खासा रुझान आपको आईपीओ के अंदर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों निवेश करने से पहले 10 इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अक्सर क्या होता है कि हम लोग आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट के प्रयास करते रहते हैं, बट ये सारी बातें हम लोग को पता नहीं होती, तो इसलिए इन सारी बातों को आप सही तरीके से अगर एनालिसिस कर लेंगे तो किसी भी कंपनी के अंदर अच्छा खासा मुनाफा आप कमा सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आज बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। कहना चाहूँगा कि अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। तो जैसे कि आप जानते हैं कि 2020 के अंदर काफ़ी सारी कंपनियां आईपीओ लेकर आई थी, तो अगर उनका प्राइस अब देखेंगे तो कुछ के स्टॉक प्राइस तो इतने ऊपर जा चुके हैं कि लगभग 400% से भी ज़्यादा की तेज़ी उनके अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि कुछ स्टॉक के प्राइस अभी हम लोग को काफ़ी नीचे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन दोस्तों बताना चाहूँगा कि जब भी आईपीओ लिस्ट होता है तो शुरुआती दौर में अच्छा खासा रुझान हमें अक्सर देखने को मिल जाता है। अब देखिए हाल फिलहाल में काफ़ी सारी कंपनियां आईपीओ लेकर आने वाली हैं। जिस तरीके से आपने फेमस एक कंपनी है उसका नाम सुना होगा पेटीएम, तो पेटीएम कंपनी आईपीओ लेकर आने वाली है, एलआईसी कंपनी अपना आईपीओ लेकर आने वाली है, नोकिया ये कंपनी अपना आईपीओ लेकर आने वाली है। देखिए बाजार के अंदर तो आपको बड़ी हलचल देखने को मिलेगी। ओवरऑल दोस्तों बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से बाज़ार के अंदर हम लोग को यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी देखने को मिल रही है, तो काफ़ी सारे लोग इंटरेस्टेड हैं इन कंपनियों के अंदर आईपीओ में निवेश करने के लिए। अब बताना चाहूँगा कि अगर जो शुरुआत के छः महीने हम लोग को दिखाई दिए, इनमें अगर टोटल कंक्लूजन निकाला जाए तो लगभग सत्ताईस हज़ार चार सौ सत्रह करोड़ रुपए के आसपास आईपीओ के माध्यम से जुटाए गए हैं। सत्रह हज़ार चार सौ सत्रह करोड़ बाज़ार के अंदर आ चुका है, वो भी आईपीओ के माध्यम से आया है। तो अगर पिछला दस सालों का ट्रैक रिकॉर्ड उठाकर देखा जाए तो काफ़ी बड़ा अमाउंट ये कहा जा रहा है, और इस तरीके का इन्वेस्टमेंट अभी तक इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ है। अब देखिए वो दस बातें कौन सी हैं जो हम लोग को अक्सर देख लेनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको पॉइंट बताना चाहूँगा कि always read the red herring prospectus. देखिए जब भी कोई कंपनी आईपीओ लेकर आती है तो पूरा लेखा जोखा होता है कि पैसा कहाँ से आने वाला है और पैसा कहाँ को जाने वाला है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। तो देखिए कंपनी किस माध्यम से अपना जो निवेश है, पैसा है, वो जुटाने वाली है, और यहाँ पे सेलिंग जो शेयर्स हैं वो हम लोग को किस माध्यम से देखने को मिलेंगे। ओवरऑल क्या है कि ये सारा जो प्रोस्पेक्टस है सबसे पहले आपको ये किसी भी कंपनी के अंदर चेक करना है। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि आप इस समय स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि यूटिलाइजेशन ऑफ the proceed, तो ये जो पैसा यहाँ पे कंपनी के पास में आने वाला है तो इस पैसे का ये कंपनी क्या करने वाली है, क्या कोई लोन है कंपनी के पास में उसको चुकता करने वाली है, या फिर किसी सब्सिडरी कंपनी की यहाँ पे स्थापना करने वाली है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखनी है।
तो कंपनी किस माध्यम से इस पैसे को निवेश करने वाली है, तो ये सारी चीज़ें आपको जो है ड्राफ्ट में देखने को मिली जाती हैं। तो दूसरा पॉइंट हमारा यही निकल के आ रहा है कि फंड रेज के जो यहाँ पे माध्यम देखने को मिले, तो उसके बाद में इस पैसे का कंपनी क्या करने वाली है। देखिए बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, तो अंडरस्टैंड द बिजनेस. अब देखिए बिजनेस कंपनी का किस तरीके का है, कंपनी का जो बिजनेस है वो अच्छा खासा इंप्रूव कर रहा है या नहीं, पिछले पाँच सालों के अंदर, दस सालों के अंदर कितना इंप्रूवमेंट हमें कंपनी के बिजनेस के अंदर देखने को मिला। क्योंकि देखिए जब हमें डेवलपमेंट की बात आती है तो अक्सर हम लोग यही सोचते हैं कि अगर कंपनी हम लोग को ज़्यादा डेवलप दे, देखने को मिल रही है, पिछले पाँच सालों में अच्छी खासी ग्रोथ उस कंपनी के अंदर हो रही है, तो कहीं ना कहीं उसके अंदर अच्छा खासा पैसा बन जाता है। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करके चल सकते हैं कि कंपनी के अंदर जो फ़िलहाल की डेट में जो कंपनी का बिजनेस चल रहा है उसके अंदर कितनी पोटेंशियल हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये जो अगला पॉइंट है ये कंपनी के बिजनेस से रिलेटेड है, कंपनी के बिजनेस को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, तो promoters background and management team. तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो पॉइंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस पॉइंट के अंदर हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि जब कंपनी कोई आईपीओ लेकर आती है तो यहाँ पे प्रमोटर्स का बैकग्राउंड हमें क्या देखने को मिल रहा है और मैनेजमेंट टीम किस तरीके की है। तो अगर कुछ अच्छे खासे नाम आपको इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमें आईपीओ के अंदर ग्रोथ देखने को मिलेगी और उसके अंदर निवेश करेंगे काफ़ी सारे लोग, तो नॉर्मल सी बात है आपको स्टॉक्स के अंदर भी अच्छा खासा रुझान देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे आपको प्रमोटर्स के बारे में जानना जरूरी है कि कौन-कौन से फेमस नाम इसके अंदर आपको देखने को मिल रहे हैं, क्या ग्रोथ इस कंपनी के अंदर हम लोग को एज ए प्रमोटर देखने को मिल सकती है। काफ़ी सारे लोग इसी सोच के साथ में पैसा लगाते हैं कि अच्छा खासा नाम जो है कंपनी के साथ में जुड़ा हुआ है, तो इस कंपनी के अंदर जो है निवेश किया जाए। देखिए बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, तो company potentials in the market. तो कंपनी के अंदर कितनी पोटेंशियल देखने को मिल रही है। मान के चलते हैं कि टेलीकॉम इंडस्ट्री से कोई कंपनी है जो कि आईपीओ लेकर आने वाली है, तो पहले से ही अगर आपने देखा होगा रिलायंस जियो, एयरटेल हो गया, वोडाफोन आइडिया हो गया, तो यहाँ पे जो कंपनी के अंदर हम लोग को पहले से ही हलचल देखने को मिल रही है। देखिए कंप्यूटर की अगर बात करते हैं तो रिलायंस जियो अच्छा खासा चल रहा है, एयरटेल अच्छा खासा चल रहा है, वोडाफोन आइडिया अच्छा खासा चल रहा है। तो यहाँ पे ये चीज़ देख लेनी चाहिए कि कंपनी के अंदर कितनी जान हमें दिखाई दे रही है, क्या वो इन तीनों जो कंप्यूटर उसके दिखाई दे रहे हैं इनका मुकाबला ईजिली कर सकती है। तो इस चीज़ को भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बात करते हैं दोस्तों अगले पॉइंट के बारे में, तो key strength and strategy of the company. तो कंपनी की आगे रणनीति क्या होने वाली है और प्रमुख जो उसकी स्ट्रेंथ है वो क्या दिखाई दे रही है। निवेशक डी आर एच पी से कंपनी की जो स्ट्रेंथ दिखाई देती है उसका ईजिली जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं। किसी को भी कोशिश करनी चाहिए और आपको जानना चाहिए कि कंपनी के जो बिजनेस हैं वो किस तरीके के चल रहे हैं और कितना ग्रोथ जो है आगे हमें इसके अंदर देखने को मिल सकता है। तो ये मेन फैक्टर यहाँ पे निकल के आ रहा है। कंपनी की स्ट्रेंथ के बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, तो financial health and evolutions of the company. अब देखिए कंपनी के जो कुछ बैकग्राउंड होते हैं, पिछले काफ़ी समय से किस तरीके का परफॉर्मेंस कंपनी के अंदर देखने को मिला क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो इस चीज़ को भी हम लोग को चेक कर लेना चाहिए कि कंपनी पिछले काफ़ी समय से किस तरीके का प्रदर्शन करते हुए नजर आ रही है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कुछ उल्टा सीधा हम लोग को देखने को मिल रहा हो या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कुछ दिक्कतों का सामना कंपनी को करना पड़ रहा हो। तो ये सारी चीज़ें जानने के बाद ही आपको उस कंपनी के अंदर निवेश करना चाहिए। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, तो comparative valuations of the company. अब देखिए, कोई भी कंपनी आईपीओ लेकर आती है तो सबसे पहले तो आपको तुलना करनी है कि उसका जो कंपटीटर है वो कितना स्ट्रॉन्ग हमें दिखाई दे रहा है। बाज़ार के अंदर आती है तो क्या उसके अंदर हम लोग को आगे डेवलपमेंट देखने को मिल सकता है या नहीं। तो कंपटीटर को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि अगर कोई टेलीकॉम की कंपनी है और वो अगर अपना आईपीओ लेकर आती है तो ऑलरेडी अगर देखा जाए तो बाज़ार के अंदर जो तीन कंपटीटर हमें प्रमुख रूप से दिखाई दे रहे हैं, रिलायंस जियो हो गया, एयरटेल हो गया, वोडाफोन आइडिया हो गया। तो अगर ये कंपनी आईपीओ लेकर आएगी, स्टॉक लिस्ट होगा, तो उसके बाद में क्या इसका बिजनेस हम लोग को ग्रोथ होता हुआ नज़र आ सकता है। तो अगर ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, नॉर्मल सी बात है स्टॉक्स के अंदर भी। दोस्तों बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, तो मेजर रिस्क फैक्टर। देखिए, अब जब ये कंपनी पैसा यहाँ पे लगा रही है तो नॉर्मल सी बात है, आपको ये चीज़ भी देखनी ज़रूरी है कि क्या कंपनी के पास में पहले से ही कोई देनदारियाँ तो नहीं है, कंपनी के पास में कोई ज़्यादा लोन तो नहीं चल रहे हैं, कंपनी के पास में कितना कर्ज है। तो ये सारी चीज़ें आपको इस पॉइंट के अंदर देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कि अगला पॉइंट निकल के आ रहा है इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट होरिजन। तो देखिए, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि कुछ रिटेल निवेशक इसके अंदर इस तरीके के होते हैं कि आईपीओ आया और लिस्टिंग हुई और उसके बाद में जो है अच्छा खासा गेन हमें देखने को मिला, तो काफ़ी सारे निवेशक पैसा लेकर निकल जाते हैं। मतलब आईपीओ के अंदर सिर्फ इसी सोच के साथ में पैसा लगाते हैं कि आईपीओ के अंदर अच्छी खासी लिस्टिंग हम लोग को दिखाई देगी और उससे हम पैसा लेकर निकल जाएंगे। तो यहाँ पे ये चीज़ भी आपको देख लेनी चाहिए कि अगर कंपनी के अंदर हम लोग को उतनी पोटेंशियल नहीं देखने को मिल रही तो कहीं ना कहीं लिस्टिंग के लिए, लिस्टिंग गेन के लिए जो है आईपीओ में पैसा लगाया जाता है। तो आपको भी जो है फिर वही रणनीति आपको फॉलो करनी है और लिस्टिंग गेन के लिए आपने पैसा लगाया और वहाँ से पैसा लेकर निकल गए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये दस पॉइंट काफ़ी काम आएंगे आप लोगों के। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना। Thank you so much for watching.